अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel. Today our topic is diversity in digestive structures of vertebrates. यानी vertebrates के डाइजेस्टिव स्ट्रक्चर्स एक दूसरे से किस तरह वेरी करते हैं, आज हमने ये देखना है। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन पे जाएंगे। आपको पता है कि जो गट होती है, बेसिक स्ट्रक्चर जो गट का है, उसमें कुछ स्पेसिफिक कंपोनेंट्स प्रेजेंट होते हैं। कौन कौन से हैं? बकल कैविटी है, next pharynx, then oesophagus, then stomach, then small intestine and then large intestine, जो कि एंड किस पे होती है? एनस पे या क्लोएका में। ये बेसिक स्ट्रक्चर्स हैं गट के। इसके अलावा कुछ ग्लैंड्स जो होते हैं वो भी गट के साथ एसोसिएट होते हैं। बेसिकली तीन तरह के ग्लैंड्स की हम बात करेंगे। फर्स्ट वन सलाइवरी ग्लैंड्स, ठीक है, सलाइवा सेक्रेट करते हैं। सेकंड वन लीवर है, जिसके साथ गाल ब्लैडर एसोसिएट होता है और इन इनकी जो डक्ट है इसे हम बाइल डक्ट कहते हैं। थर्ड वन है पेंक्रियास और इसकी डक्ट को हम क्या कहते हैं? पेंक्रियाटिक डक्ट। अब जो ओरल कैविटी है या जितने भी स्ट्रक्चर्स हैं, ईसोफेगस है, स्टमक है, ये हर ऑर्गेनिज्म में मॉडिफाई होते हैं और दूसरे ऑर्गेनिज्म से किसी हद तक डिफरेंट होते हैं। ऐसा क्यों है? ये अब तीन पॉइंट्स पे डिपेंड करता है कि डाइजेस्टिव स्ट्रक्चर कैसा होगा। सबसे पहला पॉइंट तो ये है कि ऑर्गेनिज्म फूड किस तरह की खाते हैं, यानी वो एनिमल फूड खा रहे हैं, प्लांट जो प्लांट मैटर है उस पर फीड कर रहे हैं, यानी फूड की टाइप क्या है। सेकंड, वो उस फूड को ऑब्टेन कैसे कर रहे हैं, यानी उनका फूड गैदरिंग का मेथड क्या है। थर्ड, ये इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि जब फूड उन्होंने गैदर इकट्ठी कर ली, ठीक है, पहले उन्होंने डिसाइड किया हमने इस तरह की फूड खानी है, सेकंड ऑप्शन पे उन्होंने फूड इकट्ठी कर ली। अब थर्ड ऑप्शन ये है कि उन्होंने उसको डाइजेस्ट कैसे करना है। ये तीन ऑप्शंस होते हैं। अब सबसे पहले हमारे पास है टंग। टंग बेसिकली कहाँ पे होती है? On the floor of oral cavity. Fishes से हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। फिशेस में जो लैम्प्रे है ना, उसकी tongue highly modified rasping tongue होती है, क्योंकि लैम्प्रे जो है बेसिकली ब्लड फीडर है। इसके अलावा इसकी टंग के गिर्द ना टीथ होते हैं जो प्रे को होल्ड करते हैं। और बाकी फिशेस जो है ना, उनमें भी टंग तो होती है लेकिन वो मस्कुलर नहीं होती। टेट्रापोड्स की अगर हम बात करें फिशेस के बाद, तो टेट्रापोड्स में जो टंग इवॉल्व हुई है वो हाईली मोबाइल है और हाईली एक्टिव है, यानी वो बाहर निकल के मुंह से बाहर आके अपने प्रे को कैप्चर कर सकती है। टेट्रापोड्स में हम सबसे पहले बात करेंगे फ्रॉग और सैलेमेंडर्स की और इसके अलावा लिजर्ड्स की। ये क्या करते हैं, अपनी टंग को बाहर भेजते हैं और वो प्रे को कैप्चर कर लेती है।
इसके बाद बर्ड्स की अगर हम बात करें तो वुड पैकर है। वुड पैकर क्या है? ये इंसेक्ट्स वगैरह पे फीड करता है बर्ड। और इसकी टंग कैसी होती है? लॉन्ग स्पाइनी टंग होती है, यानी स्पाइंस लगे होते हैं साइड पे, ठीक है। इसके अलावा टर्माइट्स हैं और एंट्स वगैरह हैं, उनमें क्या होता है? उनमें लॉन्ग स्टिकी टंग होती है, होती लॉन्ग है लेकिन स्टिकी सेक्रीशंस होती हैं। इसके अलावा जो कैट्स वगैरह हैं, डॉग्स हैं, उनकी टंग में ना स्पाइनी पेपिलाई होते हैं, यानी ऐसे कांटे की तरह के ना स्ट्रक्चर्स होते हैं जिसकी हेल्प से ना वो एनिमल फ्लैश पे फीड कर सकती हैं। अब यहाँ पे देखें पिक्चर ए में ये लैम्प्रे की टंग है, ठीक है, और इसके गिर्द 200 टीथ जो है वो प्रेजेंट है। सेकंड वन फ्रॉग की टंग दिखाई गई है। थर्ड में एक लीजर्ड है, कैमिलियन, इसकी टंग है और इसकी टंग जो है ये एक्सीड कर जाती है इसकी बॉडी लेंथ से। इसके अलावा वुड पिकर की टंग है, ये लॉन्ग और स्पाइनी होती है। नेक्स्ट हमारे पास है टीथ। कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जिनमें टीथ नहीं होते, वो कौन-कौन से हैं? First one birds, second one turtles, third one baleen whales. अब वेल्स हैं, टर्टल्स हैं, बर्ड्स हैं, इनमें टीथ नहीं होते। बर्ड्स में क्यों टीथ नहीं होते? क्योंकि उन्होंने मूव करना होता है ना, इसलिए उनका बॉडी वेट कम किया जाता है उनके टीथ को ख़त्म करके, बल्कि उनमें बीक होती है। अब टीथ भी जो होते हैं ना वो स्पेशलाइज्ड होते हैं कि ऑर्गेनिज्म ने किस तरह की फूड खानी है और उसने फूड कैसे खानी है, ठीक है, यानी उसने फूड चीड़ फाड़ के खानी है, सकिंग करके खानी है, उसने फीड कैसे लेनी है। उसके बाद स्नेक्स के टीथ की हम बात करें ना, तो स्नेक्स के टीथ की बात की जाए तो ये स्लो बैकवर्ड होते हैं, पीछे की तरफ होते हैं, ठीक है, ताकि जो प्रे है ना उसको बाहर ना निकलने दिया जाए, प्रे की रिटेंशन के लिए। उसके बाद जो नेक्स्ट है हर्बीवोर्स। हर्बीवोर्स ने पता है ग्राइंड करना होता है तो उनमें टीथ्स का लार्ज सरफेस एरिया होता है। बीवर्स वगैरह का क्या होता है, उनके फ्रंट टीथ जो है मॉडिफाइड होते हैं चीजलिंग के लिए, ट्री की चीजलिंग के लिए। उसके अलावा एलिफेंट की बात करें तो उसमें आपको पता है लार्ज फ्रंट टीथ होते हैं, ठीक है, और उनके दो फंक्शंस होते हैं, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं और मूवमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट्स, यानी दो फंक्शंस परफॉर्म करते हैं मूवमेंट के और प्रोटेक्शन के। उसके बाद ओमनीवोर्स की बात करें तो उनमें जो टीथ होते हैं ना वो मॉडिफाइड होते हैं हर तरह के फंक्शन के लिए, क्योंकि उन्होंने क्या करना होता है, प्लांट मैटर भी खाना होता है और एनिमल फूड पे भी फीड करना होता है, इसलिए वो ग्राइंड भी कर सकते हैं, चीजलिंग भी कर सकते हैं, निपिंग भी कर सकते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पे देखें टीथ मॉडिफिकेशन बी में इस, सबसे पहले ए में शार्क के टीथ हैं सेकंड में हमारे पास वुल्फ के टीथ हैं जो रिपिंग के लिए यूज़ होते हैं। उसके बाद डियर है जिसमें लार्ज ग्राइंडिंग सर्फेसिस प्रेजेंट हैं। उसके बाद हमारे पास बीवर है जिसके फ़र्स्ट टीथ जो हैं वो ट्री की चीजलिंग के लिए यूज़ किए जाते हैं। उसके बाद एलिफेंट के टीथ हैं, ठीक है, मूवमेंट और प्रोटेक्शन के लिए यूज़ होते हैं। Then at the end human के टीथ हैं जो कि ओमनीवोरस है। उसके बाद नेक्स्ट हम बात करते हैं सलाइवरी ग्लैंड्स की। अब सलाइवरी ग्लैंड्स फिशेस में, एम्फीबियंस में, रेप्टाइल्स में और बर्ड्स में नहीं होते, लेकिन कुछ एक्सेप्शंस भी हैं। मोस्टली इन सब में नहीं होते, लेकिन एक्सेप्शंस के साथ अगर हम देखें तो जो लैम्प्रे फ़िश है ना, उसमें सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं और वो क्या सक्रीट करते हैं? Anti coagulant secretions. Basically anti coagulant secretions का क्या काम होता है कि लैम्प्रे आपको पता है वो ब्लड पे फ़ीड करती है, तो एंटी कोगुलेंट सक्रीशंस जो हैं वो ब्लड क्लॉटिंग नहीं होने देती और जो लैम्प्रे है वो फ़ीड करती रहती है। उसके अलावा जो स्नेक्स के ग्लैंड्स हैं ना, सलाइवरी ग्लैंड्स, वो विनोम प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, या वैनम भी बोलते हैं इसको, वैनम या विनोम वो प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, जिसको फैंग्स के थ्रू इंजेक्ट कर दिया जाता है प्रे में। उसके अलावा मैमल्स जो है ना, उन सब में सलाइवरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट है इसोफेगस या इसोफेजी। ये शॉर्ट होती है एम्फीबियंस में और फिशेस में, लेकिन जो एमनियोट्स हैं जैसे रिप्टाइल्स हैं, बर्ड्स हैं, मैमल्स हैं, उनमें नेक की वजह से इसोफेगस लार्ज होती है। और अगर हम बर्ड्स की बात करें ना, तो उनमें जो इसोफेगस होती है उसका जो कौडल पोर्शन होता है ना, यानी एंड वाला पोर्शन, वो मॉडिफाइड हो के ना क्रॉप बना देता है। क्रॉप बेसिकली क्या है, एक स्टोरेज स्ट्रक्चर है जहाँ पे बर्ड्स जो हैं वो फूड स्टोर कर लेते हैं, ताकि इस तरह इनको ये फ़ायदा होता है कि वो फ्लाई कर सकते हैं ज़्यादा टाइम के लिए और उनको ये टेंशन नहीं होती कि उन्होंने खाना इकट्ठा करना है। नेक्स्ट हमारे पास है स्टमक। स्टमक आपको पता है कि स्टार्ट में जो स्टमक इवॉल्व इसलिए हुआ था क्योंकि और एनिमल्स ने ना फीड करना शुरू कर दिया था लार्जर ऑर्गेनिजम्स पे ना, तो वो एकदम से सारा नहीं खा सकते थे, इसलिए स्टमक इवॉल्व हुआ ताकि वो जो फूड उन्होंने कलेक्ट की है उसको स्टोर किया जा सके और डिसकंटिन्यूअस फीडिंग को पॉसिबल बनाया जा सके। इसमें स्टमक में अब जो एच सी एल है ना, ये कहा जाता है कि एच सी एल इसलिए इवॉल्व हुआ ताकि जो बैक्टीरिया वगैरह स्टमक में है उनको किल किया जा सके और फूड को अच्छी तरह से प्रिजर्व किया जा सके। और जो पेप्सिनोजिन है ना, पेप्सन, ठीक है, पेप्सन की इनएक्टिव फॉर्म है पेप्सिनोजिन, अब वो भी बहुत लेट इवॉल्व हुआ। क्यों? पेप्सिनोजिन लेट इसलिए इवॉल्व हुआ क्योंकि बेसिकली जो स्टमक का फंक्शन था ना वो स्टोरेज था, सबके पेप्सिनोजिन यानी प्रोटीन डाइजेशन का अमल बहुत बाद में शुरू हुआ स्टमक में।
नेक्स्ट हमारे पास है गिजर्ड्स। गिजर्ड आपको पता है बेसिकली रिप्टाइल्स में, कुछ फिशेस में और सारे बर्ड्स में होता है। ग्राइंडिंग स्ट्रक्चर है। और गिजर्ड किससे बनता है? जो स्टमक का पोस्टीरियर पोर्शन है ना, जिसे हम वेंट्रिकुलस कहते हैं, वो बनाता है गिजर्ड और ये स्टोन्स वगैरह की ग्राइंडिंग में हेल्प करता है। उसके बाद सीका। अब सीका का क्या काम होता है? माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो है ना, वो प्रेजेंट होते हैं इसमें, ठीक है? जो र्यूमिनेंट्स होते हैं ना, उनमें क्या होता है कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स फ़ूड पे अटैक करते हैं बिफोर डाइजेशन ऑफ़ फ़ूड यानी अभी फ़ूड की प्रोसेसिंग नहीं हुई तो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उस पर अटैक कर देते हैं। लेकिन जो नॉन र्यूमिनेंट्स है ना, उनमें डाइजेशन के बाद माइक्रो ऑर्गेनिजम्स अटैक करते हैं। रैबिट्स, हॉर्सेस और रैट्स, ये सेलुलोज किस तरह डाइजेस्ट करते हैं? ये सीका में स्टोर कर लेते हैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ठीक है? और वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म सेलुलोज की डाइजेशन करते हैं इनके लिए। और कुछ रैबिट्स वगैरह क्या करते हैं कि वो ना अपनी जो फीसिस होती हैं ना, फीकल मटेरियल, उसको भी खाते रहते हैं ताकि जो विटामिन्स वगैरह उनके लॉस हो गए हैं उसको रिकवर कर सकें। नेक्स्ट है लीवर और गॉल ब्लैडर। लीवर आपको पता है बाइल प्रोड्यूस करता है और गॉल ब्लैडर जो है बाइल स्टोर करता है। दोनों स्ट्रक्चर्स जो हैं एक दूसरे के साथ एसोसिएट होते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन है बाइल होती क्या है? बाइल बेसिकली ना एक फ्लूइड है जिसमें बाइल साल्ट्स प्रेजेंट होते हैं और पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। बाइल पिगमेंट्स कहाँ से आते हैं? बाइल पिगमेंट्स बेसिकली बनते हैं ब्रेक डाउन ऑफ हीमोग्लोबिन से, ठीक है। और बाइल साल्ट्स का क्या रोल होता है? ये इमल्सीफाई करते हैं फैट्स को, यानी उनको ब्रेक डाउन करते हैं स्मॉल पार्टिकल्स में, और उन जो वो जो स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं ना, उन पे जो एंजाइम लाइपेज है वो एक्ट कर सकता है। अच्छा, अब बाइल पिगमेंट्स बनते कैसे हैं? जब आरबीसीज में फैगोसाइटोसिस होती है, और आरबीसीज की फैगोसाइटोसिस कहाँ पे होती है? स्प्लीन में, लीवर में और बोन मैरो में। तो ये क्या करते हैं, फैगोसाइटोसिस के दौरान आयरन को रिमूव कर देते हैं और जो बाकी मटेरियल होता है ना सारा, उसको कहाँ पे भेज देते हैं? लीवर में, ठीक है। और वहाँ पे क्या होता है कि बाइल बनती है, और बाइल में दो तरह के पिगमेंट्स होते हैं, बिलीरुबिन जो कि रेड कलर का होता है और बिलीवर्दिन जो कि ग्रीन कलर का है। अच्छा, अब जो गॉल ब्लैडर है ना, ये कॉर्निवोरस में और ओमनीवोरस में प्रेजेंट होता है, लेकिन हर्बीवोरस में प्रेजेंट नहीं होता, क्योंकि उनकी जो फीड है ना उसमें लिपिड्स ऐड नहीं होते। इसके अलावा जो ब्लड सकर्स हैं उनमें भी गॉल ब्लैडर प्रेजेंट नहीं होता, क्योंकि उनकी फीड में लिपिड्स प्रेजेंट नहीं होते। तो ये थी डाइवर्सिटी स्ट्रक्चर्स की अमोंग the vertebrates.